नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करेंगे 2bhk plan के बारे में। प्लान मैं आपको पूरा डिटेल में समझा देता हूँ। यहाँ पे देखिएगा, इस तरफ हमारा रहेगा लगभग 26 फीट और इस तरफ रहेगा लगभग 40 फीट दोस्तों। 26 फीट बाय 40 फीट में हमने 2bhk plan जो है वो बनवाया हुआ है। तो चलिए पूरा जो प्लान है वो पूरा समझ लेते हैं। जो प्लान जो है वो हमने vastrushatra के हिसाब से बनवाया हुआ है। यहाँ पे देखिएगा, ग्राउंड फ्लोर का हमारा प्लान है और उसका जो बिल्टअप एरिया है वो लगभग है 1025 स्क्वायर फीट। और यहाँ पे देखिएगा, ये नॉर्थ डायरेक्शन है, हमारा जो बंगलो है वो नॉर्थ फेसिंग रहने वाला है दोस्तों। तो चलिए हम पूरा जो प्लान है वो समझ लेते हैं। यहाँ पे देखिएगा, सबसे पहले हमें मिलता है अपने घर का पार्किंग। ये हमारा पार्किंग एरिया है और पार्किंग के साथ ही यहाँ पे हमें मिलता है वरांडा यानी हमारा पोर्च। यहाँ पे स्टेप्स रहेंगे, यहाँ से आप एंटर करेंगे तो यहाँ पे रहता है हमारा वरांडा दोस्तों। और वरांडा से हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमें मिलता है हमारा बढ़िया सा लिविंग हॉल जो कि है 12 फीट बाय 16 फीट का। ओके, यहाँ पे हमने इस तरह से सिटिंग अरेंजमेंट किया हुआ है। वेंटिलेशन के लिए दो विंडो वहाँ पे हमने दे हुए दोस्तों। और लिविंग हॉल में से हमने क्या किया है, वहाँ पे स्टेयर केस का अरेंजमेंट किया है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, यह हमारा स्टेयर केस रहेगा। ओके, लिविंग हॉल से हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमें मिलता है हमारा घर का किचन जो कि हमने बनवाया हुआ है vastrushatra के हिसाब से। ओके, किचन का जो साइज़ है वो है 12 फीट बाय 12 फीट। यहाँ पे हमारा किचन काउंटर रहेगा। यहाँ पे हमने दो विंडो अरेंज किए हुए हैं और यहाँ पे आप डाइनिंग का जो अरेंजमेंट है वो कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे हमने एक बैक एंट्री भी किचन के लिए दिया हुआ है दोस्तों। ओके, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमें मिलता है बेडरूम जो कि है 11 फीट बाय 12 फीट का। यहाँ पे हमने वेंटिलेशन के लिए दो विंडो दिए हैं। यहाँ पे हमने बेड का जो अरेंजमेंट है वो किया हुआ है। ओके, उसके बाद आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे हमें मिलता है बाथरूम और डब्ल्यूसी। यह हमारा जो सर्कुलेशन है पूरा कुछ इस तरह से होने वाला है दोस्तों। यहाँ से हम किचन जाएंगे, लिविंग हॉल से किचन में जाएंगे, बेडरूम में जाएंगे, यहाँ से बाथरूम है और उसके बाद डब्ल्यूसी है और उसके बाद यहाँ पे दूसरा बेडरूम है। तो बाथरूम का जो साइज़ है वो है दोस्तों 7 फीट बाय 4 फीट का और डब्ल्यूसी का जो साइज़ है वो है 4 फीट बाय 3 फीट का। ओके, उसके साथ ही यहाँ पे हमें मिलता है दूसरा वाला बेडरूम जो कि है 11 फीट बाय 12 फीट का। वेंटिलेशन के लिए वहाँ पे हमने दो विंडो दिए हुए हैं और यहाँ पे बेड का जो अरेंजमेंट है वो कुछ इस तरह से किया है। तो दोस्तों ये रहा हमारा पूरा 2bhk plan, living hall, kitchen, bedroom, bathroom, WC और दूसरा वाला बेडरूम। ओके, उसके बाद वरांडा और पोर्च का जो है वो अरेंजमेंट यहाँ पे हमने किया हुआ है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह के वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और यदि आप अपने घर का प्लान बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।